Hi friends, welcome to the channel B H U Pathshala. आप सभी का BHU पाठशाला चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो मेरा है BHU का भी करंट न्यूज आया है भूत विद्या के बारे में। BHU ने एक नया कोर्स लॉन्च किया है, क्या है? भूत विद्या। ठीक है, मैं बताता हूं कि इस कोर्स का Course Duration कितना है और ये कौन सा कोर्स है, बैच क्या है, Fee क्या है, Eligibility क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, इन सब बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो मेरा चैनल है BHU पाठशाला, वो आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों पे आपके BHU का एंट्रेंस पार्टिकुलरली कराता है और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो हम सभी यूनिवर्सिटीज का आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो जो लोग भी BHU में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर वो प्रॉपर बनारस के हैं या फिर इधर आसपास नजदीकी किसी क्षेत्र से हैं और वो बनारस में आके प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो प्लीज वो आप मेरा ऑफलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे जो भी बच्चे हैं, जो भी टीचर्स आपको मिलेंगे, वो BHU से ही पढ़े लिखे हैं, BHU से ही पढ़ रहे हैं, इवन अभी ग्रेजुएशन में है। तो हम लोग थोड़ा सा एनालिसिस करके पढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, आपको अगर अच्छा लगता है तो प्लीज आप ज्वाइन कर लीजिए। और ऑनलाइन कोर्सेज पर ऐसे हमारी पूरी वीडियो जा रहे हैं, आप उसको देख सकते हैं। तो खैर, आज का जो वीडियो है भूत विद्या, मैं इससे बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये एक सर्टिफिकेट कोर्स है, ठीक है, एक प्रकार का ऐसा कोर्स है सर्टिफिकेट, एक प्रकार का सर्टिफिकेट कोर्स है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे एक डाउट है कि भूत विद्या, तो क्या यहाँ पे भूत की पढ़ाई होगी? तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे कोई भूत वूत की पढ़ाई नहीं होगी कि मतलब भूत कैसे बुलाया जाता है, भूत कैसे भगाया जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि साइंस जो है भूत को एक सिरे से नकार देती है, तो साइंस भूत को पहले ही नहीं मानती, तो भूत विद्या की पढ़ाई का कोई रीजन ही नहीं बनता है। बात यहाँ पे है कि भूत का मतलब क्या है। देखिए, जो हमारा रूरल एरिया होता है, जो गांव वाला क्षेत्र होता है, जो कस्बा होता है, वहां पे लोग एक्चुअली जब बीमार उमार होते हैं वो थोड़ा मेडिसिन यूज करते हैं, ट्रीटमेंट कराते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, नहीं सही होता है तो फिर कभी कभी तो उनके पास भी नहीं जाते हैं, डायरेक्टली वो किसी ओझा ओझा के पास चले जाते हैं, किसी और ऐसे जादू टोने के से अपना तरीका सही करने की कोशिश करते हैं। फिर फिर वो क्या करते हैं, कभी कभी बहुत लॉस भी हो जाता है, जान भी चली जाती है। तो ये जो अंधविश्वास है, उस अंधविश्वास को खत्म करने के लिए BHU ने ये कोर्स लाया है कि लोगों को सही तरीके से ट्रीटमेंट दी जा सके, लोगों को बताया जा सके कि एक प्रकार का मतलब एक ऐसा बीमारी है जो कि एक मेंटल लेवल एक बीमारी है जिसका कोई रीजन नहीं है, ठीक है। उनका कहना ये to treat the psychological condition caused by unknown reasons, ठीक है। फिर मैं बात करता हूं कि ये कोर्स आया कहां से, तो ये कोर्स आया है आई जे ए एफ आर, ठीक है, मतलब International Journal of Ayurveda and Pharma Research course के अंतर्गत आयुर्वेद विभाग को ये सौंपा गया है इस कोर्स का कंटिन्यू करने के लिए, ठीक है। तो पहले मैं थोड़ा वीडियो का कंटेंट आपको समझा देता हूं, जो मेन मेन पॉइंट्स है, फिर बात करेंगे। तो इसका जो मेन मेन पॉइंट्स है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है।
इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में देखते हैं। तो जो पहला चीज है कि एक ये क्या है, सर्टिफिकेट कोर्स है, ठीक है, सर्टिफिकेट। सेकेंड सेकेंड इसमें ये है कि ये कब फॉर्म स्टार्ट होगा, तो ये जनवरी से आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। I hope कि ये जनवरी के लास्ट तक इसका फॉर्म स्टार्ट भी हो जाना चाहिए, मतलब इन जनवरी आपका कोर्स स्टार्ट होने का ड्यूरेशन है अकॉर्डिंग टू B H U से, ठीक है। तो ये जनवरी से आपका Course Duration स्टार्ट होने का रीजन बताता हूं कि क्यों जनवरी से लोग स्टार्ट कर रहे हैं, अभी बताता हूं। तो ये हो गया जनवरी से। उसके लिए आप B H U के ऑनलाइन होम साइट पर जाके आप इसको विजिट करते रहिएगा। थर्ड देखते हैं जो बैच है, तो जनवरी से स्टार्ट हो रहा है इन लोगों का बैच फॉर सिक्स मंथ, इसीलिए लोग जनवरी से स्टार्ट कर रहे हैं। सिक्स मंथ का एक कोर्स है, ठीक है। मींस इसका जो Course Duration है वो कितने महीने का है, छह महीने का है। इन लोग का प्लान ये है कि साल में दो बैचेज चलाएंगे, मतलब there are two batches, ठीक है, दो बैच है, इसीलिए इन्होंने छह छह मंथ का रखा है। और यही रीजन है कि इन्होंने जनवरी से स्टार्ट किया है कि साल में दो बैचेज इजीली ये ऑपरेट कर सके। फिर उसके बाद जो इसका फीस है, Fee देखते हैं, इसका फीस का है फिफ्टी थाउजेंड, पचास हजार रुपए अभी फिलहाल में इसका फीस रखा गया। अगर हम इसकी सीट की बात करें, ठीक है, सीट की बात करें तो अभी there are only ten seat. थोड़ा शॉकिंग है कि इतने बड़े कोर्स को स्टार्ट किया जा रहा है जो कि एक इंटरनेशनल न्यूज बन चुका है, हर जगह न्यूज में बताया जा रहा है कि B H U में भूत विद्या की पढ़ाई शुरू हो रही है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे बस ओनली दस सीट है। तो अब भाई अब आई I T में कौन सा बड़ा सीट है, या फिर एम्स में कौन सा बड़ा सीट है, या फिर एम बी बी एस में कौन सा बड़ा सीट है। तो अब अच्छा कोर्स है, सीट कम है। अब मुझे नहीं पता है कि यहाँ पे ई डब्ल्यू एस काम करेगा कि नहीं, यहाँ पे मुझे ये भी नहीं पता है कि ट्वेल्व से फिफ्टीन परसेंट का जो पेड सीट होता है वो काम करेगा कि नहीं, क्योंकि अभी फाइनली मुझे लग रहा है कि दस सीट का इन लोग का स्टार्टिंग है। अब आगे देखते हैं कि इन लोग का क्या प्लान है। खैर नोटिफिकेशन आएगा तो आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा। फिर इसके बाद इनका कुछ है कि ठीक है, तो टेन सीट हो गया। फिर इसके बाद फीस हो गई, Eligibility की बात करते हैं, ठीक है, Eligibility की बात करते हैं। तो जो इसकी Eligibility है ये है ट्वेल्थ सॉरी मेडिकल स्टूडेंट के लिए। देखिए मैं आपको पहले ही बता दिया कि ये भूत विद्या का कोर्स कोई ऐसा कोर्स नहीं है जिसमें भूत विद्या के बारे में पढ़ाया जाए, भूत के बारे में पढ़ाया जाए। ये एक मेडिकल स्टूडेंट के लिए है, जो मेडिकल में ग्रेजुएट हो चुका है उनके लिए है।
ये लोग आके इस कोर्स में इन्वॉल्व होंगे, ठीक है। उनको ये बात चीजें बताई जाएंगी how to treat like this patient suffering from भूत वगैरह इन रूरल एरिया। तो इसके लिए मेडिकल स्टूडेंट का होना जरूरी है। वो ऐसा नहीं है कि अभी जो फॉर्म आएगा उसको सब लोग भरेंगे, ऐसा नहीं, मेडिकल स्टूडेंट के लिए, ठीक है। और Paper Pattern क्या है मैं उस पर बात करूंगा। तो Paper Pattern देखिए अभी फिलहाल जो स्टार्ट हो रहा है इन लोग का Paper Pattern जो है वो कंपटीशन नहीं है, मीन्स कोई आपको आ, क्या कहना रिटन एग्जाम नहीं देना है, ठीक है। अभी ये टोटली बेस्ड क्या है, मेरिट बेस्ड, ठीक है, मेरिट बेस्ड। अभी ये मेरिट बेस पे सिलेक्शन लेंगे, जो भी लोग फॉर्म डालेंगे उसमें सबसे अच्छी जो मेरिट होगी, जो भी उनका क्राइटेरिया होगा उसके बेसिस पे ये लोग एडमिशन लेंगे। और फिर उसके बाद इनका बोलना है कि अगर फॉर्म ज्यादा आता है, अगर बहुत ज्यादा फॉर्म फिलअप किए जाते हैं, आवेदन बहुत ज्यादा आता है, तो मे भी ये लोग कंपटीशन करा सकते हैं। उसके बाद हो सकता है कि ये रिटन एग्जाम करा सके, ठीक है, रिटन एग्जाम। तो इसमें इतना ही था। खैर मैं एक बार और देख लेता हूं। तो ये आयुर्वेद विभाग का काम है, ये हो गया। फिर उसके बाद इसमें कुछ भी बाकी नहीं है, मेरिट बेसिस पे हो गया। तो मैक्सिमम चीजें मैंने आपको बता दी है। खैर इससे रिलेटेड और कोई भी इंफॉर्मेशन होता है तो मैं आपको अपडेट देता रहूंगा। फिलहाल इतना है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं अपने वेद के बारे में। तो हमारे यहाँ टोटल कितने वेद हैं, हमारे यहाँ बोले तो मतलब हिंदू धर्म में कितने वेद हैं, तो बताया जाता है कि फोर वेद हैं, ठीक है। पहला जो सबसे पुराना वेद माना जाता है वो है हमारा ऋग्वेद, फिर उसके बाद आपका यजुर, फिर साम, फिर अथर्ववेद। जो सबसे लास्ट में वेद आता है अथर्ववेद, वो सबसे पुराना और सबसे बाद में आया हुआ वेद है। उसके पहले के जो तीन वेद है वो वेद त्रयी बोले जाते हैं। ये भी एक तरह से कंपटीशन का ही क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। तो जो अथर्ववेद है वो बताया जाता है कि ये मैजिक और काला जादू इन सबसे जुड़ा हुआ है। खैर आ, मैं ये बता रहा था कि चारों वेद का अपना एक पार्टिकुलर सब्जेक्ट है कि सब वेद किस किस सब्जेक्ट को लेके कंटेंट रख रखते हैं। और जो लोग मैजिक में थोड़ा बिलीव करते हैं, जो लोग मैजिक के लिए इंटरेस्टेड हैं, खैर मेरे लिए मैजिक एक just like a illusion, magic एक इल्यूजन जैसा है, कोई वो दूसरी चीज नहीं है। खैर मैं तीन चार कॉलेजेस के नाम बता देता हूँ जो कि जो भी लोग इंटरेस्टेड है, आप इस बार ट्वेल्थ दे रहे हो, उसके बाद भाई लोग कोई एस्ट्रोनॉट में जाता है, कोई आई I T में जाता है, कोई डॉक्टर में जाता है, मीन्स एम बी बी एस में जाता है। अगर कोई मैजिक की भी दुनिया में जाना चाहे तो आपको देखिए यहाँ पे एक है International Academy of Illusion and Magic, New Delhi में एक कॉलेज है, ठीक है, न्यू दिल्ली में एक कॉलेज है इंटरनेशनल, आप सुन लीजिए इसको, International Academy of Illusion and Magic. और एक दिल्ली में ही है, उसका नाम है दिल्ली स्कूल ऑफ मैजिक, ये भी न्यू दिल्ली में है। और सबसे अच्छी कॉलेज एक है मैजिक वर्ल्ड, ये आपका वेस्ट बंगाल में मिलेगा, ठीक है, ये आपका एक वेस्ट बंगाल में ये क्या है, इसका नाम है मैजिक। आप इसके बारे में इसका होम पेज खोल लीजिए गूगल करके, वहां से आपको मिल जाएगा मैजिक वर्ल्ड, ठीक है। आप यहां से अगर इस कॉलेज में जाना चाहें तो यहाँ से आप इसकी Eligibility ये सब चीजें चेक कर सकते हैं जो इंटरेस्टेड है। फिर एक आपका केरला में भी है, मीन्स जो साउथ के स्टूडेंट है वहां जा सकते हैं, उसका नाम है the academy of magical science, the academy of magical science. देखिए मुझे सबसे ज्यादा बिलीव इस वाले कॉलेज में वेस्ट बंगाल में, क्योंकि बंगाल का काला जादू बहुत फेमस है। खैर आज की वीडियो में इतना ही। बेहतर होगा कि आप जितने भी वीडियोज आपके पास जाते रहें आप उससे इंफॉर्मेशन लेते रहें, और प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों में। हम काफ़ी मेहनत कर रहे हैं तो प्लीज़ कोऑपरेट कीजिए हमें। और जो लोग भी ऑफलाइन कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं वो can call me. Okay, thank you and bye.